किंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे साथी, संसद में मेरे अन्य वरिष्ट सहियोगी गण, विभिन राजनितिक दनों के सम्मानित साथी, अन्य महानुभाव, देवी और सजनों देश के अलग-अलग हिस्सों में, आज त्योहारों और उत्समों का अवसर है, आज बैशाकी हैं, बोहाद भीहू हैं, आज से ओडिया नवर्थ भी शुरू हो रहा है, हमारे तमिनावल के भाई बहन भी नए वर्ष का स्वागत कर रहे हैं, मैं उन्हें पुतांड की बधाई देता हूँ, इसके अलावा भी कई छेत्रों में नवर्ष शुरू हो रहा है, अनेक पर्व मनाई जा रहे हैं, मैं समस्त्र देश्वासियों को सभी पर्वों की बहुत बहुत बधाई देता हूँ, आप सभी को भगवान महवीर जेनती की भी बहुत बहुत शुपकामनाई है, साथियों, आज का ये अउसर तो अन्य कारणों से और विशेश हो गया है, आज पुरा देश बाबा साथ भीम्रावां बेड करको उनकी जेनती पर आदर पुर्वक, स्रद्धा पुर्वक याद कर रहा है, बाबा साथ जिस सम्विधान के मुक्य सिल्पकार रहे, उस सम्विधान ने हमें संसद्य प्राणी का आधार दिया, इस संसद्य प्राणाली का प्रमुक दाइत्व, देश के प्रधान मंत्री का पद रहा है, ये मेरा सवभाग्य है कि आज मुझे प्रधान मंत्री संग्राले देश को सबरपित करने का आउसर मिला है, ऐसे समय में, जब देश अपनी आज़ादी के 75 वर्ष का परव, आज़ादी का अमृत महोत्सों मना रहा है, तब ये म्यूजियम एक भग्व्य प्रेणा बनकर आया है, इन 75 वर्षों में देश ने अनेक गवरों में पल देखे हैं, इतिहास के जरोखे में इन पलों का जो महत्वा है, वह और तुल्निया है, ऐसे बहुत से पलों की जलक, प्रधान मंत्री संग्रहलाय में भी देखने को मिलेगी है, मैं सभी देश वाच्चियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, थोड़ी देर पहले इस प्रोजेक्ट से जुड़े, सभी सात्यों से मिलने का भी मुझे आउसर मिला, सभी लोगों ने बहुत प्रफर्शनिय काम किया है, इसके लिए पूरी टीम को मैं बढ़ाई देता हूँ, मैं आज यहाँ पूर्व प्रधान मंत्रियों के परिवारों को भी देख रहा हूँ, आप सभी का अभिनंदन है, स्वागत है, प्रधान मंत्री संगरहले के लोकारपन का यह उसर, आप सभी की उपस्तिती से और भग्य बन गया है, आपकी उपस्तिती ने प्रधान मंत्री संगरहले की सार्थक्ता को, इसकी प्रासंगिक्ता को और बढ़ा दिया है साथियों देश अज्जिस उंचाई पर है वहां तक उसे पहुँचाने में स्वतम्त्र भारत के बाद मनी प्रत्तेक सरकार का योगदान है मैंने लाल किरे से भी ये बात कई बार दोहराई है आज ये संग्रहाले भी प्रत्तेक सरकार की साज़ा विरासत का जीवन्त प्रतिविम बन गया है देश के हर प्रधान मत्री ने अपने समय की अलग-अलग चुनोतियों को पार करते हुए देश को आगे ले जाने की कोशिश की है सब के व्यक्तित्व, कृतित्व, नेत्रुत्व के अलग-अलग आयाम रहे ये सब लोग-स्मृति की चीजे हैं देश की जनता, विशेश कर्युवा वर्ग, भावी-पीडी सभी प्रधान मंत्रियों के बारे में जानेंगी तो उन्हें प्रेणा मिलेगी इतिहास और वर्तमान से बविश के निर्मान की रहा पर राष्ट्र कभी रामधारिसी दिनकरजी ने कभी लिखा था प्रियदर्शन इतिहास कंठ में प्रियदर्शन इतिहास कंठ में आज द्वनीत हो काव्य बने वर्तमान की चित्रपटी पर बुद्काल का संभाव्य बने भाव ये कि हमारी सांस्कृतिक चेतना में जो गव्रव शाली अतीत समाहित है वो काव्य में बदल कर गुंजे इस देश का संपन इतिहास हम बरतमान पटल पर भी संभव कर सकें आने वाले पचीस वर्स आज़ादी का ये अमृत काल देश के लिए बहुत एहम है मुझे विश्वास है कि ये नवनिर्मित प्रधान मंत्री संगरहाल है बविश के निर्मान का भी एक उर्जा केंदर बनेगा अलग अलग दोर में लिडर्शिप की क्या चुनोतिया रही कैसे उनसे निप्टा गया इसको लेकर भी भावी पीडी के लिए ये एक बड़ी प्रेरणा का माध्यम बनेगा यहाँ प्रधान मंत्रियों से सम्मंदित दुरलब तस्वीरे भाशन साक्षातकार मुल लेखन जैसी इस मरणिय बस्तुयें रखी गई है साथियों सारवजनिक जीवन में जो लोग उच्च पदौपन रहते हैं जब हम उनके जीवन पर द्रश्टी डालते हैं तो ये भी एक तरह से इतिहास का अवलोकन करना ही होता है उनके जीवन की घटनाए उनके सामने आई चुनवतियां उनके फैसले बहुत कुछ सिखाते हैं यानि एक तरह से उनका जीवन चल रहा होता है और साथ साथ इतिहास का निर्मान भी होता चलता है इस जीवन को पढ़ना इतिहास के अध्यन की तरह हैं इस मुजियम से स्वतंत्र भारत का इतिहास जाना जा सकेगा हमने कुछ साल पहले ही सम्विधान दिवस बनाने की शुरुआत कर राष्ट्रियत चेतना जगाने की तरफ एहम कदम उठाया है यह उसी दिशा में एक और महत्वपुन पढ़ाव है साथियों देश के हर प्रधान मत्री ने सम्विधान सम्मत लोकतंत्र के लक्षों की उसकी पूर्ती में भर्षक योगदान दिया है उन्हें स्मरन करना स्वतंत्र भारत की यात्रा को जानना है यहां आने वाले लोग देश के पूर्व प्रधान मंत्रियों की योगदान से रुब्रु होंगे उनकी पृष्ट भूमी उनके संगर्ष स्रजन को जानेंगे भावी पीडी को ये भी सीख मिलेगी कि हमारे लोकतांत्रिक देश में किस किस पृष्ट भूमी से आकर अलग-अलग प्रधान मंत्री बनते रहे यह हम बारतवासियों के लिए बहुत गवरव की बात है कि हमारे जादातर प्रधान मंत्री बहुती साधारन परिवार से रहे सुदूर देहाद से आकर एकदम गरीब परिवार से आकर किसान परिवार से आकर भी प्रधान मंत्री पत पर पहुँचना भारतिय लोकतांत्र की महान परंपराओं के प्रती विश्वास को द्रड करता है ये देश को युवाओं को भी विश्वास देता है कि भारत की लोकतांत्रिक ववस्ता में सामान्य परिवार में जन्म लाने वाला व्यक्ति भी शिर्सतम पदों पर पहुँच सकता है साथियों इस संग्राले में जितना अतीत है उतना ही भविश्य भी है ये संग्राले देश के लोगों को बीते समय की यात्रा करवाते हुए नई दिशा नए रूप में भारत की विकास यात्रा पर ले जाएगा एक ऐसी यात्रा जहां पर आप एक नए भारत के सपने को प्रगती के पत पर आगे बढ़ते हुए निकट से देख सकेंगे इस बिल्डिंग में चानिस से अधिक गिलेरिया है और लगबग चार हजार लोगों के एक साथ ब्रभन की व्यवस्ता है वर्चुल रियालिटी रॉबोर्स और दूसरी आधुनिक टेक्नलोजी के माद्यम से तेजी से बदल रहे भारत की तस्वीर ये संग्रावे दुनिया को दिखाएगा ये टेक्नलोजी के माद्यम से ऐसा अनुभव देगा जैसे हम वाकई उसी दौर में जी रहे हैं उनी प्रधान मंत्रियों के साथ सेल्फी ले रहे हैं उनसे समवाद कर रहे हैं साथियों हमें अपने युवा साथियों को इस मुजियम में आने के लिए साहिद करना चाहिए ये मुजियम उनके अनुभवों को और विस्तार देगा हमारे युवा सक्षम है और उनमें देश को नई उचाईयों तक ले जाने की ख्षमता है वे अपने देश के बारे में स्वतंत्र भारत के महत्वप्रून अवसरों के बारे में जितना अधिक जानेंगे समझेंगे उतना ही वो सटिक फैसले लेने में सक्षम भी बनेंगे ये संग्रहर आने वाली पीडियों के लिए ग्यान का विचार का अनुभवों का एक द्वार खोलने का काम करेगा यहां आकर उन्हें जो जानकारी मिलेगी जिन तथ्यों से वो परिचीत होंगे वो उन्हें बविश के निर्णे लेने में मदद करेगी इत्यास के जो विद्यारती रिसर्च करना चाहते हैं उन्हें भी यहां आकर बहुत लाब होगा साथियों भारत लोगतंतर की जननी है मदर अब डेमोक्रेसी है भारत के लोगतंतर की बड़ी विशेष्टा ये भी है कि समय के साथ इसमें निरंतर बदलाव आता रहा है हर यूग में हर पीडी में लोगतंतर को और आधुनिक बनाने और अधिक ससक्त करने का निरंतर प्रयास हुआ है समय के साथ जिस तरह कई बार समाज में कुछ कम्यां गर कर जाती है वैसे ही लोगतंतर के सामने भी समय समय पर चुनोतियां आती रही है इन कम्यों को दूर करते रहना खुद को परिस्कूत करते रहना भारतिय लोगतंतर की खुबी है और इसमें हर किसी ने अपना योगदान दिया है एकाद दो अप्पाद छोड़ दे तो हमारे हाँ लोगतंत्र को लोगतंत्रिक तरीके से मजबूत करने की गवरोशाली परंपरा रही है इतिहाँ इसलिए हमारा भी ये दाइत्व है कि अपने प्रयासों से हम लोगतंत्र को और जादा मजबूत करते रहे आज जो भी चुनावतियां हमारे लोगतंत्र के सामने है समय के साथ जो भी कमियागर कर गई है उन्हें दूर करते हुए हम आगे बढ़े ये लोगतंत्र की भी इस से हमसे अपेच्छा है और देश की भी हम सभी से अपेख्षा है आज का है एतिहासिक आउसर लोग तंत्र को ससक्त और सम्रुत करने के संकल्प को दोहराने का भी एक बहत्रीन आउसर है हमारे भारत में विबिन विचारों विबिन परंपराओं का समावेश होता रहा है और हमारा लोग तंत्र हमें ये बात सिखाता है कि कोई एक विचार ही उत्तम हो ये जरूरी नहीं है हम तो उस सब्विता से पले बड़े हैं जिसमें कहा जाता है आनो भद्राहा कृत्वो यंतु विश्वतः यानि हार तरब से नेक विचार हमारे पास आएं हमारा लोग तंत्र हमें प्रेडा देता है नमिंता को स्विकारने की नए विचारों को स्विकारने की प्रदान मंत्री संग्रहाले में आने वाले लोगों को लोग तंत्र की इस ताकत के भी दर्शन होंगे विचारों को लेकर सहमती ऐसहमती हो सकती है अलग-अलग राजनितिक धाराएं हो सकती है लेकिन लोग तंत्र में सबका धे एक ही होता है देश का विकास इसलिए ये म्यूजियम सिर्फ प्रदान मंत्रियों की उपलब्दिया उनके योगदान तक सिमित नहीं है ये हर विशम परिस्तितियों के बावजूद देश में गहरे होते लोग तंत्र हमारी संस्कृति में हजारों वर्षों से फले फुले लोकतांत्रिक संस्कारों की मजबूती और संविधान के प्रती ससक्त होती आस्ता का भी प्रतीक है साथियों अपनी विरासत को सहेजना उसे भावी पीडी तक पहुचाना प्रतेक राष्ट का दाईत्व होता है अपने स्वतंत्रता अंदोलन अपनी संस्कृतिक वैवव के तमाम प्रेरक प्रसंगों और प्रेरक व्यक्तितों को सामने जनता जनादन के सामने लाने के लिए हमारी सरकार निरंतर काम कर रही है देश से चोड़ी हुई मुर्तियां और कलाकृतियों को वापस लाना हो पुराने म्यूजियम का पुननिर्मान हो नए संग्रहले बनाना हो एक बहुत बड़ा अभियान बीते साथ आठ वर्सों से लगातार जारी है और इन प्रयासों के पीशे एक और बड़ा मकसद है जब हमारी नवजवान पीडी ये जीवन प्रतिक देखती है तो उसे तथ्यकाभी बोध होता है और सत्यकाभी बोध होता है जब कोई जलियाँ वाला बागस मारक को देखता है तो उसे उस आज़ादी के महत्व का पता चलता है जिसका वो आज आनन ले रहा है जब कोई आदिवासी स्वतंतरता सेनानी संग्रहाले देखता है तो उन्हें पता चलता है कि आज़ादी के लड़ाई में दूर सुदूर जंगलों में रहने वाले हमारे आदिवासी बाई बहनों ने कैसे हर छेत्र का योगदान रहा हर वर्ग ने अपना सर्वस्व न्योच पिशावर किया जब कोई क्रांतिकारियों पर बने संग्रहाले को देखता है तो उन्हें एसास होता है कि देश के लिए बलिदान होने का मतलब क्या होता है यह हमारी सरकार का सोभाग्य है कि हाँ दिल्नी में हमने बाबा साथ की महापरि निर्मार स्थली अलिपुर रोड पर बाबा साम मेमोरियल का निर्मान करवाया है बाबा साब आमबेड करके जो पंच तीर्त विक्सित किये गए हैं वो सामाजे न्याय और अटूट राष्ट निश्चा के लिए प्रिन्यना के केंद्र है साथियों यह प्रधान मंत्री संग्रहाले भी लोगों द्वारा च जुने गए प्रधान मंत्रियों की विरासत को प्रदशित करके सबका प्रयास की भावना का उत्सव मनाता है इसका जो लोगों है उस पर भी आप सबका जुरूर ध्यान होगा प्रधान मंत्री संग्रहाले का लोगों कुछ इस तरह का है कि उसमें कोटी कोटी भारतियों के हाथ चक्र को थामे हुए है यह चक्र चौबिस गंटे निरंतरता का प्रतीख है संग्रुद्धि के संकल्प के लिए परिश्रम का प्रतीख है यही वो प्रण है यही तो वो चेतना है यही वो ताकत है जो आने वाले 25 वर्सों में भारत के विकास को परिभाशित करने वाली है साथियों भारत के इतिहास के महामता से भारत के समुरुद्धि काल से हम सभी परिचीत रहे हैं हमें इसका हमेशा बहुत गर्व भी रहा है भारत की विरासत से और भारत के वर्तमान से विश्व सही रुपे परिचीत हो यह भी उतना ही आवशक है आज जब एक नया world order उभर रहा है विश्व भारत को एक आशा और विश्वास बरी नजरों से देख रहा है तो भारत को भी हर पल नई उचाए पर पहुंचने के लिए अपने प्रयास बढ़ाने होंगे और ऐसे समय में आजहती के बाद के ये 75 वर्ष भारत के प्रधान मंत्रियों का कारेकाग ये प्रधान मंत्री संग्रहाल है हमें निरंतर प्रेड़ा देगा ये संग्रहाल है हमारे भीतर भारत के लिए बड़े संकल्पों का बीज बोने का सामर्थ रखता है ये संग्रहाल है भारत के भविश को बनाने वाले युवाओं में कुछ कर गुजरने की भावना पैदा करे जो आने वाले समय में यहां जो भी नाम जुड़ेंगे उनके जो भी काम जुड़ेंगे उनमें हम सभी एक विक्सीद भारत के सपने को साकार होने का सुकुन डून पाएंगे इसके लिए आज मेहनत करने का समय है आज हादिकाई अमृतकाल एक जूट एक निष्ट प्रयासों का है देश वास्यों से मेरा आग्रह है कि आप खुद भी आएं और अपने बच्चों को भी इस मुजियम का दर्शन कराने जरूर लाएं इसी आमंत्रण के साथ इसी आग्रह के साथ एक बार फिर प्रधान मंत्री संग्रहाले की बहुत बहुत बधाई देता हूँ धन्यवाद